हेलो दोस्तों सागत है आपका हमारे यट्यूब चनल पर तो गाईस आज की सुड़ों में हम आपको उताने वाले हैं कि पोको मोबाइल में SD कार्ड को कैसे फॉर्मिट करें या मेमोरी कार्ड को कैसे फॉर्मिट करें और इरेज कैसे करें तो गाईस काफी असान तरही का हम आपको बताने वाले हैं तो वीडियो को लाश तक देखते रहें वीडियो पसंद आये तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना आगे भी आप ऐसे ही इंट्रेस्टिंग व्योग आने वाले हैं तो guys करना क्या है सबसे पहले आपको mobile के settings में जाना है mobile के settings से format होता है तो चलिए हम mobile के settings को open करते हैं तो यहाँ पर आने के बाद अब आपको थोड़ा नीची आना या और एक settings खोजना है storage नाम का तो आप भी check लेना आपके phone में storage नाम से हो सकता है या फिर इस दूसरे नाम से भी हो सकता है तो चलिए storage वाले option पर click करते हैं आपको इसे खोजना है फिर आपको इस पर click कर देना है और इसे सभी mobile में storage नाम से होता है तो जैसे click करेंगे आपको सबसे उपर phone storage से होगा अब आपको थोड़ा नीची आना है और सबसे नीचे आपको एक option मिलेगा SD card का तो SD card पर click कर देना है click करने के बाद अब आपको fit से आना है थोड़ा नीचे और एक option मिलेगा format SD card का format SD card पर click करना है यहाँ पर आपको mobile का password डाल देना है और जैसे इतना आप कर लेते हैं देखिए format का option आ चुका है अब जैसे इस फॉर्मट पर click करेंगे SD card all erase या format हो जाएगा तो इस तरीके से आप format कर सकती हैं या फिर आपको दूसरा तरीका बताता हूँ कैसे format कर सकती हैं तो mobile में से SD card को निकाल देना है format करने एक बात फिर से इसी मौल में लगा लेना है तब भी SD card format रहेगा तो गैस इस तरीके से आप format कर सकते हैं तो आज की वीडियों बस इतना ही वीडियों को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए थैंक्यू